हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे UP-W vs MI-W यानी कि यूपी वुमेन और मुंबई वुमेन के बीच में जो आज आपको wpl का मैच नंबर 10 खेला जाता दिखेगा। बेहतरीन मैच होने वाला है और उम्मीद करेंगे हम भी इसमें कुछ बेहतरीन करें। तो वीडियो को आपने फुल देखना है, अगर आप फुल देखोगे यकीनन तौर पर कुछ अच्छा कर पाओगे। सबसे पहले दोस्तों अगर आप देखोगे टेलीग्राम पे आपको क्या अपडेट्स मिलते हैं, आपको लाइनअप्स के साथ साथ ऑडियो मैसेजेस भी मिलते हैं जो कि काफी की होते हैं आपके जीतने के लिए। तो आपने करना क्या है, सबसे पहले हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ जाना है, लिंक आपको मिलेगा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में। 2,40,000 के करीब लोग हो चुके हैं हमारे टेलीग्राम में, आप भी हमारी फैमिली का हिस्सा बने, हमारे फोरकास्ट परिवार का। साथ में दोस्तों अगर आपने हमारे यहाँ पे यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें और नोटिफिकेशन बटन भी ऑन कर दें। अगर आप ऑल नोटिफिकेशन करेंगे तभी आपको सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन दोस्तों आएंगी। अब दोस्तों मैं यहाँ पे विदाउट वेस्टिंग टाइम करना चाहूंगा आज के मैच की बात। मैच का वेन्यू रहेगा ब्रबॉर्न स्टेडियम। ब्रबॉर्न स्टेडियम एक अच्छा वेन्यू रहा है रिसेंट टाइम में, जहां क्विक आउटफील्ड की वजह से अच्छे खासे रन्स बने हैं। ये एक्चुअली दोनों ग्राउंड्स में ही रहा है जो इस wpl में यूज हो रहे हैं, लेकिन क्योंकि अब मैचेस होते जा रहे हैं ये थोड़ा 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 आप देखोगे आप बॉलर्स के फेवर में जाने लगेगा। अभी मैं कहूंगा बल्लेबाजों को ही एज है, लेकिन आने वाले टाइम में आप बॉलर्स को भी फायदा मिलेगा, क्योंकि एक विकेट जब यूज होती है तो कहीं ना कहीं गेम में बॉलर ज्यादा आते हैं। बट फॉर now ये रन्स के लिए विकेट अच्छी है, मेरे हिसाब से रन्स बनने चाहिए, वही मुझे लगता है इस मैच में भी होना वाला है। ठीक है, अगर आप देखोगे इस वेन्यू पे हुआ क्या है, पिछले मैचेस हम स्टडी करने आए हैं तो सारे अच्छे से स्टडी करेंगे। यहां पे दिल्ली ने 223 किया, आरसीबी ने 163, यहां आरसीबी ने किया 155, मुंबई ने किया इजी चेस। यहां गुजरात ने 201, आरसीबी ने 190। अरे वाह, अभी तक तो हर इनिंग्स में हमें 150 मिला। पिछले मैच में आरसीबी ने 138 ही किया केवल, लेकिन यूपी ने जिस हिसाब से वो चेस किया है इस पर मुझे लगता है आपको कोई मुश्किलात आनी नहीं चाहिए। आप समझ रहे हो कि कितनी अच्छी बल्लेबाजी विकेट है। ठीक है, अब 44 में से 13 विकेट फास्ट हो गई है, 27 स्पिन को। यह दर्शाता है कि स्पिन अच्छा कर रही है। पिछले मैच में तो 10 में से 8 स्पिन को विकेट थी, जिसमें दीप्ति शर्मा और सोफी एक्लेस्टोन ने डोमिनेट किया था, 2 विकेट रनआउट के थ्रू गई थी। अब दोस्तों आगे की बात करते हैं। दोस्तों आप आगे आने वाली स्लाइड पे देखने वाले हैं यूपी वॉरियर्स के यहाँ पे player roles plus recent forms. इसमें रिसेंट फॉर्म भी आपको हर एक प्लेयर का दिखेगा, इसमें आपको रिसेंट फॉर्म के अलावा रोल्स भी सबका दिखेगा। इसमें दोस्तों अब एल यादव इंजर्ड हो गई हैं, उन पे आपको ध्यान नहीं देना है, इनकी जगह टीम में दूसरी रिप्लेसमेंट आई है जिनके बारे में बता चुका हूं आपको, अभी आगे भी मैं बता दूंगा और अगली स्लाइड में हम उन्हें ऐड भी कर देंगे ताकि आपको दिक्कत ना आए। 13 not out, 24, 55, 1 2 Lalit Yadav का स्कोर था, लेकिन अब ये हो गई है बाहर, इनकी जगह जो आई हैं वो हम बात कर लेंगे। बाकियों का सबका रिसेंट फॉर्म लिखा हुआ है, आप देख सकते हो। ठीक है, मैं आगे जाने वाला हूं जहां पे हम इनकी लाइनअप देखेंगे। लाइनअप में आपको लास्ट टाइम देखने को मिला एक बड़ा चेंज, देविका वैद्य को सरप्राइज कर दिया गया ओपनिंग पे भेज के। वैसे डोमेस्टिकली अपनी स्टेट के लिए तो ये ओपनिंग ही करती है देविका वैद्य, और जिनके साथ करती हैं वो भी इनकी टीम में आ गई है, बट अब मेरे को लग नहीं रहा वो खेलेंगी। यहाँ पे देविका वैद्य ही खेलनी चाहिए एलिसा हीली के साथ। उसके अलावा वन डाउन पे आपको श्वेता सहरावत मिलेंगी, किरण नवगिरे हैं, इनका भी थोड़ा सा क्रम अभी डाउट रहेगा श्वेता का, क्योंकि इससे पहले ओपनिंग आ रही थी, पिछले मैच में ओपनिंग पर सीधा देविका है, श्वेता पता नहीं कहाँ भेजेंगे, मोस्ट लाइकली वन डाउन होना चाहिए। बाकी यहाँ पे ग्रेस हैरिस, दीप्ति शर्मा, तहिला, ये तीनों मेन प्लेयर हैं इनकी, इनका मिडिल ऑर्डर स्ट्रांग हो गया है, ये चेंज करने से। बाकी बॉलिंग में तो कोई कमी है नहीं, जिस टीम में दीप्ति शर्मा, सोफी एक्लेस्टोन जैसी दिग्गज बॉलर हो वो बढ़िया है ही। इवन फास्ट बॉलिंग में इनके पास अंजलि सरवनी अवेलेबल है, राजेश्वरी गायकवाड़ अवेलेबल है। लास्ट जो मैच था इनकी ग्रैंड लीग वीडियो मैंने जब बनाई थी यूपी की, उसमें मेरे वर्ड्स थे अगर राजेश्वरी और अंजलि सरवनी इक्वल विकेट्स आपको लगता है लेंगी या दोनों विकेट लेस जाएंगी तो हमेशा अंजलि के ज़्यादा पॉइंट होने के ज़्यादा चांस है, क्योंकि वो कैचिंग पोजीशंस में रहती हैं। जाके एक बार चेक करो कि अंजलि ने कितने कैच किए थे लास्ट मैच में, क्योंकि वो रहती है कैचिंग पोजीशंस पे, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे हम स्कोरिंग देखते हैं। स्कोरिंग से आपको अंदाजा लगेगा लास्ट मैच में कितनी डोमिनेट विन थी इनकी। यहाँ 96 not out आपको देखने को मिल रहा है एलिसा हीली के, 36 not out दोस्तों आपको देखने को मिल रहा है देविका वैद्या के। इसके अलावा और किसी की बल्लेबाजी दोस्तों आई ही नहीं यहाँ पे, इसी वजह से ये साइन मैंने लगाया है। इस साइन का मतलब है कि खेलने के बावजूद बल्लेबाजी ना आना, जबकि एन साइन का मतलब होता है जैसे यहाँ पे ग्रेस हैरिस के आगे है नॉट प्ले, तो ग्रेस हैरिस पहले मैच 59 not out, दूसरे मैच नॉट प्ले, तीसरे मैच में बल्लेबाजी नहीं आई, लेकिन यहां इन्होंने कर दिए चार ओवर। बाकी यहाँ पे तहीला ने बीच में 90 not out किए, इस मैच में बल्लेबाजी आई नहीं। सबके आप स्कोरिंग देखोगे तो आपको रियलाइज हो जाएगा कि सबसे अच्छी फॉर्म में अभी तक जो देखने को मिली है, पहले मैच में इनकी ग्रेस हैरिस, दूसरे में मैगराथ, तीसरे में हीली। ऑस्ट्रेलियन कनेक्शन देख रहे हो, इस बार तीनों ओवरसीज ने एक एक मैच में परफॉर्म किया है। बाकी सोफिया एक्लेस्टोन ने पहले मैच में बाईस not out किए थे। ये रही है टीम की स्ट्रेंथ। दीप्ति अभी तक उतना बल्ले से काम नहीं कर पाई, लेकिन वो कर सकती हैं, वो उनमें क्षमता है, हमें भी पता है, आपको भी पता है, ठीक है। बाकी बेंच पे इनके पास शबनम इस्माइल है, एक मैच खेली थी, उसमें इन्होंने ओवर डाले जरूर थे, वो मैं आपको याद दिखा चुका हूँ, चार ओवर उनतीस पे, बट मुझे नहीं लगता इस मैच में खेलेंगी। एक्लेस्टोन खेलेंगी और ये पूरे ओवर करती है, दीप्ति पूरे ओवर करती है, ये दोनों डेथ में भी आ जाती हैं, पंद्रहवां, बीसवां, सत्रहवां, उन्नीसवां ओवर आप देख सकते हो दीप्ति का, तो ये डेथ में भी दोनों आती ही आती हैं। राजेश्वरी गायकवाड़ ने चार ओवर कर दिए थे लास्ट मैच में, दो विकेट निकाले थे। और यहाँ पे बाकी मैगराथ को लास्ट मैच में ओवर नहीं मिला, ओवर जिसको मिला वो थी यहाँ पे अंजलि सरवनी, तीन ओवर मिले। और यहाँ पे ग्रेस हैरिस को चार ओवर करवा दिए गए, उनकी ऑफ ब्रेक बॉलिंग का काफी यूजेज मिला। देविका वैद्य को एक ओवर मिला था उनकी लेग स्पिन से। ये कुछ इनकी बॉलिंग रही थी लास्ट मैच में। और आपको टोटल भी विकेट देखने को मिल रही है, जो डोमिनेट कर रहा है वो सोफी एक्लेस्टोन, दीप्ति शर्मा ही कर रही हैं। अब दोस्तों इनके फुल स्टैट्स प्लस इन्फो देख लो, मैं इधर आ गया हूं। अब मान लो आप किसी का भी फुल टी ट्वेंटी रिकॉर्ड देखना चाहते हो, अब यहाँ पे मान लो आपको ग्रेस हैरिस का देखना है, तैंतीस मैच में इक्कीस इनिंग्स में तीन सौ चौंतीस रन, बाईस का एवरेज, एक हाफ सेंचुरी है, नौ विकेट है। ये इंटरनेशनल रिकॉर्ड है। डब्ल्यू बी बी एल में इन्होंने तबाही मचाई हुई है, वहां ये और तगड़ा खेलती है और बहुत ही अच्छी प्लेयर है। बाकी अब यहाँ पे आप बॉलर्स के स्टैट्स देख सकते हो। लेट्स से आपको शबनम का देखना है, एक सौ तेरह मैच, एक सौ छियासी रन, एक सौ तेईस विकेट है दोस्तों। लेकिन मैं बढ़ूंगा दूसरी टीम की तरफ, मुंबई की तरफ। तबाही तो भैया मुंबई की टीम ने बचाई है, हर मैच में आके विन कर रहे हैं और विन भी इतना तगड़ा कि ग्रैंड लीग में यहाँ पे लगातार आपको अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं जीतने का। इसलिए आज ग्रैंड लीग वीडियो लाऊंगा। वैसे आज संडे का दिन है, आज दूसरा भी मैच है जो बांग्लादेश का मैच है, बट इस मैच के लिए मैं लेके आने वाला हूँ क्योंकि मुंबई का मैच है। अब दोस्तों अगर आप देखोगे यहाँ पे Ten forty not out Priyanka Bala का रिसेंट फॉर्म ऐसे सबका लिखा है मैंने। जो आप देखोगे फॉर्म में भी वही प्लेयर रही है इनकी। जैसे हरमनप्रीत कौर का फॉर्म अच्छा है, एमिलिया कर का फॉर्म अच्छा है, हेले मैथ्यूज आकर बहुत बढ़िया कर रही है, ठीक है। तो ये वही सब प्लेयर्स का रोल है, वही सबकी फॉर्म है, आप पहले भी देख चुके हो। तो मैं आगे बढ़ना ज्यादा इंपॉर्टेंट समझूंगा, फिर भी कोई पहली बार हमारी वीडियो पे आया है तो गौर करना इंपॉर्टेंट रहेगा। सो ये दोस्तों इनका बल्लेबाजी क्रम चल रहा है, अभी तक कोई चेंज नहीं हुआ है। लेकिन मुंबई की टीम ना आने वाले टाइम में आपको बहुत मजे देने वाली है, क्योंकि ये एक्सपेरिमेंट करेंगे। अगर इनके दो तीन विन और हो गए ना लगातार, फिर आखिरी एक दो मैचेस में आप देखोगे जिन प्लेयर्स को जैसे अमनजोत है बल्लेबाजी नहीं मिल रही, उनको सीधा यहाँ पे प्रमोट कर देंगे। ये आपको ग्रैंड लीग में बहुत काम आने वाला है, लेकिन अभी थोड़ा सा सेफ ही जाएंगे हम, ठीक है। सो यहाँ यास्तिका, हेले मैथ्यूज अभी आ रही है ओपनिंग पे, left hand right hand pair, Nat Sciver, Harman, Amelia Kerr, Pooja, Amanjot, then Issy Wong है, हुमायरा काजी है, यहां तक इनके पास बल्लेबाजी है। सच बताऊं जिंतीमनी कलिता भी थोड़े रन मार लेती है, ठीक है, ये ध्यान रखो, यहां तक बल्लेबाजी है टीम की। साइका इश्के तो भैया टूर्नामेंट की हाईएस्ट विकेट टेकर बनी रखी है, तो समझ ही रहे हो कितनी इंपॉर्टेंट है। अब यास्तिका भाटिया की स्कोरिंग हर मैच इंप्रूवमेंट आई है, एक तेईस फोर्टी वन, हेले मैथ्यूज सैंतालीस सतहत्तर और बत्तीस, हर मैच में अच्छा किया इन्होंने हेले मैथ्यूज ने। नेट सीवर तेईस पचपन तेईस और दो बार नॉट आउट पिछले मैच में। हरमनप्रीत कौर पैंसठ और ग्यारह नॉट आउट पिछले एक मैच में, बीच में बल्लेबाजी नहीं मिली। एमिलिया कर पैंतालीस नबाद दो बारी और दो मैच में बल्लेबाजी नहीं आई। पूजा, इजी वोंग ये भी हिट लगा लेती है, even Amanjot can bat, even यहाँ पे आपको यहाँ तक हुमायरा काजी और जिंतीमनी कलिता से बल्लेबाजी मिल सकती है। ये इतनी स्ट्रॉन्ग टीम है कि इनके नंबर दस पे भी ऐसी प्लेयर आती है जो हिट लगा लेती है। दोस्तों मुंबई इंडियंस की अब आप देख रहे हो बॉलिंग, बॉलिंग में आपको देखने को मिलेंगी टॉप परफॉर्मर विकेट जो सबसे ज्यादा लेके गई है इस टूर्नामेंट में साइका इश्के। पिछले मैच में तीन ही ओवर किए, जो था सेकंड, फोर्थ और थर्टींथ ओवर, लेकिन टोटल नौ विकेट निकाल चुकी हैं और ये नौ विकेट निकाली है, मेडन की है, इससे आपको पता लगता है अच्छी बॉलर है। हेले मैथ्यूज को छह विकेट मिली है, पहले मैच में एक ओवर था, अगले दो में चार चार ओवर। देन आपको अमिलिया कर हर मैच में ओवर देती है अच्छे खासे, टोटल चार विकेट निकाली है। इजी वोंग ने चार विकेट निकाली है, पिछले मैच में तीन विकेट थी, मैंने गेम चेंजर बोली थी उस मैच में, ठीक है। बाकी यहां पर आप देखोगे तीन विकेट नेट सिवर के पास भी है, ये भी तीन ओवर डाली पिछले मैच में, चौथा भी डाल सकती थी। अठारह ओवर में ही सामने की टीम को ऑल आउट कर दिया, उन्नीसवें बीसवें ओवर की जरूरत ही नहीं पड़ी, दिल्ली कैपिटल्स को इन्होंने आउट किया था। पूजा वस्त्राकर चार ओवर तेईस पे छह, पहले मैच में एक ओवर, दूसरे मैच में फिर आई थिंक पहले मैच में दो ओवर, दूसरे में एक ओवर, तीसरे में एक ओवर, ऐसा कि इन्होंने किया था। चार ओवर यहाँ पे करके तेईस रन देके दो विकेट है। लास्ट मैच में छठा ओवर इन्होंने डाला था। जिंतीमनी कलिता ने पहले मैच में और दूसरे मैच में मिला के तीन ओवर किए, पिछले में डाला ही नहीं। ये इनके हैं फुल स्टैट्स इन्फो, हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड है। I assume आपको सबके बारे में पता है, मैं ऑलरेडी वीडियो में बता चुका हूं, फिर भी कोई देखना चाहे देख सकता है। मान लो क्लोई टेरॉन है, अठासी मैच में सत्तर इनिंग्स है, 1036 रन, 20 का एवरेज है, वन हाफ सेंचुरी है, सत्ताईस विकेट है। अगर इनको उठाना हो आपको, अगर ये खेलें तो उठाओगे, क्योंकि भैया प्लेयर ही ऐसी हैं। अगर आप इनकी ओवरसीज प्लेयर देखोगे छह की छह अच्छी हैं, कभी भी कोई भी रिप्लेस होता है, किसी को भी मौका मिलता है। आप अपनी टीम से छोड़ना मत, क्योंकि वो आपको विन करवा के जाएंगी।
अब दोस्तों यहाँ पे मैं आगे बढ़ गया हूँ, जहाँ पे मैं देख रहा हूँ इनके बॉलर्स के स्टैट्स। जैसे पूजा है, ये तो रन भी मार लेती है, सैंतालीस मैच दो सौ इकसठ, तीस विकेट, ठीक है, रन भी मारे हुए हैं दो सौ इकसठ। आपने सबका यहाँ देख के चलना है रिकॉर्ड, मैं आपको सबका बारी बारी दिखा चुका हूँ। अब हम दोस्तों डिस्कस करेंगे इनके player matchups. Alyssa Healy last match में तुमने बहुत कुछ किया, किसके आगे आउट होती हो तुम? हेले मैथ्यूज के आगे होती हूँ, तीन विकेट उन्होंने यहाँ दिए हैं यहाँ पे हेले मैथ्यूज के आगे, एक बार वनडे में, तीन बार टी ट्वेंटी में। नेट सिवर के आगे चार चार बार, दोनों फॉर्मेट वनडे टी ट्वेंटी में। एमिलिया कर के आगे दो बार वनडे में और दो बार टी ट्वेंटी में, इनफैक्ट तीन बार वनडे में। तो ये देख सकते हो कि ये इनके आगे तो तंग रही हैं। इसके अलावा इजी वोंग, हैदर ग्राहम, पूजा वस्त्राकर, सबने इनको एक एक बार आउट किया है। ओपनिंग पार्टनर देविका वैद्या यहाँ पे आउट हुई है हैदर ग्राहम के आगे। तहीला मैग्राथ नेट सिवर के आगे तीन बार, एमिलिया कर के आगे बड़ा स्ट्रगल है, इकतीस गेंद में छब्बीस रन तीन बार, इवन नेट के आगे बढ़ा है, ठीक है। हेले मैथ्यूज के सामने नॉर्मल, पूजा के आगे एक एक बार टी ट्वेंटी वनडे में आउट, हैदर ग्राम के आगे तीन बार और क्लोई टेरॉन के आगे एक बार आउट हुई हैं। दीप्ति शर्मा देखोगे वनडे में क्लोई टेरॉन के आगे, हैदर ग्राम के आगे दो बार, लेकिन वनडे में ही दो विकेट इन्होंने एमिलिया कर को दिया, एक विकेट नेट सिवर को। टी ट्वेंटी में ज्यादा तंग करने वाले इनको नहीं है, हैदर ग्राहम ने जरूर आउट किया बट उनके खेलने के चांस कम है। नाउ अगर आप यहाँ पे देख लो ग्रेस हैरिस के मैचअप्स, नेट सिवर ने तीन बार, हेले मैथ्यूज ने एक बार, हैदर ग्राहम ने एक एक बार आउट किया है। मैं आपको ओवरसीज प्लेयर ना मिस नहीं करता, मैचअप्स में चाहे खेली नहीं है हैदर ग्राहम अभी तक, कभी भी आएंगी ना तो सीधा की प्लेयर बनेंगी, इसलिए मैं सबका बता के चलता हूँ। बाकी सोफी एक्लेस्टोन सबके आगे नॉर्मल खेली है, इंग्लैंड से ज्यादा बल्लेबाजी इनको मिल ही नहीं पाती, प्लेयर दो ये अच्छी हैं बल्लेबाजी में। दोस्तों वो मुंबई इंडियंस की प्लेयर्स की यहाँ मैचअप्स देखेंगे। सोफी एक्लेस्टोन ने यहाँ पे तीन बार हेले मैथ्यूज को टी ट्वेंटी में आउट किया है, एक बार वनडे में। शबनम इस्माइल ने पांच बार टी ट्वेंटी में, तीन बार वनडे में। तहिला ने एक बार, दीप्ति शर्मा ने दोनों टी ट्वेंटी वनडे में एक बार। तो सोफी एक्लेस्टोन से खासा ट्रबल मिला है हेले मैथ्यूज को। अगर आप यही देखो, सोफी एक्लेस्टोन ने तैंतीस गेंद डाली हरमन को, एक बार टी ट्वेंटी में आउट किया और रन नहीं करने दिए, केवल सोलह रन, जबकि दो बार वनडे में भी किया है। और शबनम ने एक एक बार दोनों फॉर्मेट टी ट्वेंटी वनडे में, तहिला ने दो बार, ठीक है। नेट सिवर पे आते हैं, शबनम ने इनको भी तीन बार, दो बार यहाँ पे किया है वनडे में, तीन बार टी ट्वेंटी में, लेकिन शबनम के खेलने के चांस कम है। गायकवाड़ ने इनको दोनों टी ट्वेंटी वनडे में एक बार, तहिला ने दो बार, दीप्ति शर्मा ने एक बार और तीन बार आप देखोगे वनडे में भी किया दीप्ति शर्मा ने। ग्रेस हैरिस ने एक बार और लॉरेन बेल ने एक बार नेट सिवर को आउट किया है। एमिलिया कर, सोफी एक्लेस्टोन के आगे तीन बार ये भी आउट है, तो सोफी एक्लेस्टोन लगभग सबको अभी तक तंग करके गई हैं, उनको तो छोड़ ही नहीं सकते। शबनम इस्माइल ने वनडे में इनको एक बार, गायकवाड़ ने वनडे में एक बार, यहाँ पे टी ट्वेंटी में तहिला मैग्राथ और वनडे में एक बार दीप्ति शर्मा ने आउट किया है एमिलिया कर को, ठीक है। ये आपने देख लिए मैचअप्स। तो इनके दो प्लेयर और हैं ओवरसीज, हैदर ग्राहम और क्लोई टेरॉन, नजर डाल सकते हो। तहिला मैग्राथ ने दो बार आउट किया है हैदर ग्राहम को और एक्लेस्टोन ने एक बार आउट किया है हैदर ग्राहम को, जबकि कुछ खास ज्यादा ट्रबल ही आप कह लो कि दिया है सोफी एक्लेस्टोन ने। पांच बार टी ट्वेंटी में चलने नहीं दिया क्लोई टेरन को, दो बार वनडे में। शबनम ने दो बार, एक एक बार यहाँ पे गायकवाड़ ने वनडे टी ट्वेंटी में, दीप्ति शर्मा ने एक बार। आप देखोगे एज ऑफ स्पिनर इनको तंग किया है वनडे में। लॉरेन बेल ने भी एक बार आउट किया, लेकिन इससे क्लियर आपको वीकनेस देखने को मिल रही है जब भी खेलेंगी Chloe Tryon left arm spin, क्योंकि गायकवाड़ और एक्लेस्टोन दोनों लेफ्ट आर्म स्पिनर ने इनको सबसे ज्यादा तंग किया है। लेकिन इनके खेलने की आपको भी पता है, मुझे भी पता है, चांस कुछ खास नहीं है दोस्तों, ठीक है।
लेकिन दोस्तों अगर आपने Exchange22 को डाउनलोड नहीं किया तो आपके एक अच्छे चीज़ करने के चांस कम हो जाते हैं, क्योंकि ये एप्लीकेशन बहुत अच्छी है। इस पे आपको बहुत अच्छे अच्छे यूनिक फीचर्स मिलते हैं, जैसे आपको टीम क्रिएशन नहीं करनी है इस एप्लीकेशन पे, आप सिर्फ बाय सेल करके एक प्लेयर आपको लगता है अच्छा करेगा जस्ट बाय करिए, एक प्लेयर लगता है खराब करेगा जस्ट सेल करिए। No team creation, instant withdrawal, leader boards मिलते हैं, multi bagger and twenty four seven customer support, UI भी बहुत अच्छा है। तो Exchange22 डाउनलोड कर लो, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। One of the best fantasy experience है और कुछ मजेदार चीजें आ रही हैं और वो हम जल्दी अपडेट करेंगे। लेकिन दोस्तों अगर आपने यहां पर हमारे टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन नहीं किया तो वो भी कर लो, क्योंकि लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। अब मैं जाऊंगा टीम क्रिएट करने। दोस्तों यहाँ पे आ गए आप और मैं टीम क्रिएट करने अपनी। फैंटेसी में विकेट कीपिंग सेक्शन कितना इंपॉर्टेंट है आपको भी पता है। सबसे पहले मुस्कुराती हुई अलीसा हिली को हम लेंगे, क्योंकि लास्ट मैच में इन्होंने ताबड़तोड़ इनिंग्स खेली है। दोनों विकेट कीपर के सामने एक चैलेंज होगा कि बहुत अच्छी बॉलिंग अटैक है। क्या आप दोनों विकेट कीपर लेना चाहोगे? क्योंकि दोनों विकेट कीपर ओपनिंग पे है, थोड़ा सा विकेट कीपिंग से भी पॉइंट दे सकते हैं, इसलिए मैंने ले लिया है। जरूरी नहीं है आपको दोनों लेने हैं, बट मैं दोनों को लेके चलूं। Yastika left hand opener, Alyssa Healy right hand opener. ये है शिंदे जी। शिंदे जी करती हैं ओपनिंग डोमेस्टिक में, मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। देविका वैद्य के साथ ही ओपनिंग करती हैं स्टेट टीम के लिए, बट देविका वैद्य तो अब आपको यूपी से खेलती दिख रही है, शिंदे जी को अभी तक नहीं खिलाया गया, प्लेयर खराब नहीं है। एल यादव इंजर्ड हो गई है, बता चुका हूँ। बाला बाला नहीं खेलेंगी अभी, ठीक है। बाकी हम यहाँ पे बल्लेबाजी पे आ गए हैं, जहां पे आपको पहले मिलेंगी हरमनप्रीत कौर, और सबसे मोस्ट सिलेक्टेड प्लेयर है। बट फिलहाल दोस्तों मैंने हरमनप्रीत कौर को नहीं लिया है, इसका एक रीजन बता देता हूं। हरमनप्रीत कौर को ले सकते हो, लेकिन मेरे पास टीम में अभी मुझे पता है क्या टीम करनी है, जगह नहीं बन रही। अब देखो इंडिया की कैप्टन है, मैं आपको बोलूं कि भैया मैं नहीं ले रहा हूं, लेकिन इंडिया की अगर पहले बल्लेबाजी होती है मैं हमेशा लेता हूं। वैसे ही अगर यहाँ मुंबई की पहले बल्लेबाजी आ जाए फिर मैं नहीं छोड़ूंगा, फिर इसकी हो जाएगा छोड़ना। तो ये सिचुएशन पे डिपेंड करेगा और अभी मैं ऑप्शन भी दूंगा आपको। लेकिन मैं ग्रेस हैरिस को कैसे छोड़ दूं, लास्ट मैच में चार ओवर भी कर दिए, पहले मैच में 59 not out कर दिया, तो मैं ग्रेस हैरिस को लेके गया हूं, ठीक है। केपी नवगिरी को मैं नहीं ले रहा हूं, वैसे अच्छी प्लेयर है। लास्ट मैच के बाद मुझे नहीं पता कि बल्लेबाजी कहां करेंगी, क्योंकि देविका वैद्य टॉप पे आ गई, अब वन डाउन क्या सहरावत जाएंगी, उससे फिर पॉइंट पोटेंशियल केपी नवगिरे का कम हो सकता है। हालांकि है पावर हिटर, लेकिन सामने मुंबई का बॉलिंग भी है, ठीक है। क्लोई टेरॉन अभी तक खेल नहीं रही, वैसे मुस्कुरा रही है। श्वेता सरवावत लास्ट मैच में आई नहीं टॉप पे, प्लेयर अच्छी है, बट अभी मैं ध्यान नहीं दे पाऊंगा, ठीक है। अमनजोत कौर, वैसे ये श्वेता ना अंडर 19 वर्ल्ड कप की बेस्ट स्कोरर थी। अमनजोत कौर मीडियम पेस करती है प्लस बल्लेबाजी, बट खेलेंगी नहीं। शेख और गुज्जर को मैं नहीं ले रहा। अगर आप किसी ऐसे प्लेटफॉर्म पे खेलते हो जहां आपको दो बल्लेबाज और चाहिए, आप हरमनप्रीत कौर को भी ले लोगे, आप केपी नवगिरे को भी ले लोगे, क्योंकि विकल्प ज्यादा खास नहीं है, ठीक है। देन ऑलराउंडर में हेले मैथ्यूज है, हेले मैथ्यूज को मैंने ले लिया। नैट सिवर को दोस्तों मैंने ले लिया। क्यों लिया? क्योंकि ये दोनों मेजर स्कोरिंग कर रहे हैं मुंबई से, स्पेशली चेस के केस में। हेले मैथ्यूज आपको पता है ओवर भी दे रही है, नैट सिवर आपको पता है मीडियम पेस के ओवर भी दे रही है, ठीक है। तो दोनों को लेना इंपॉर्टेंट हो जाता है। और हेले मैथ्यूज जब भी लेफ्ट हैंडर सामने आते हैं बॉलिंग करती ही है। दीप्ति शर्मा और देविका वैद्य दो लेफ्टीज हैं, तो हेले मैथ्यूज को अच्छे ओवर मिलने चाहिए। Prime option for your captaincy vice captaincy. जरूरी नहीं है हर मैच में चले, लेकिन काफी लोग इनको कैप्टन करने वाले हैं और सेफ भी वही रहेगा, ठीक है। ताहिला मैग्राथ वेरी इंपॉर्टेंट प्लेयर, आपको राइट हैंड बैटर मिलती है, राइट आर्म मीडियम पेस, लेकिन लास्ट मैच में ओवर नहीं डाले।
इवन आफ्टर दैट मुझे लगता है इंपॉर्टेंट है, हो सकता है ओवर भी मिल जाए, और आपने मैचअप्स में देखा था कुछ जगह इन्होंने तंग किया था मुंबई के प्लेयर्स को, सो कहीं ना कहीं लेना इंपॉर्टेंट है। Deepti Sharma very important player, off break bowler, India की मेन ऑलराउंडर हैं, लेफ्टी बैटिंग भी करती हैं, लेफ्ट हैंडर हमेशा एक टीम में एक अच्छा विकल्प होता है, दीप्ति शर्मा को नहीं छोड़ सकते। एमिलिया कर मेरी तो भैया फेवरेट प्लेयर है, आप सब जानती हैं अगर मुझे फॉलो करते हैं, लेग ब्रेक बॉलिंग और बढ़िया बल्लेबाजी, उम्र ही अभी क्या है, बहुत बड़ी प्लेयर है और ये आने वाले टाइम में लेजेंड बनेंगी ही, ठीक है, इनको मैं लेके चल रहा हूँ। मेरे हिसाब से ऑक्शन की स्टील थी एक करोड़ में। देविका वैद्य अब ओपनिंग पे आ रही है, विकल्प बन गया, ओवर भी कर सकती है, ओपनिंग भी कर रही है, तो may try in your team, easily out नहीं होती, लेकिन मुंबई की बॉलिंग है सामने, बस यही बात है, मैं लेने का सोच रहा हूं बट अभी मैं वेट कर रहा हूं, ठीक है। हुमायरा काजी खेल रही है लेकिन कुछ मौका नहीं मिल रहा। बाकी प्रशवी चोपड़ा और नीलम बिष्ट है, दोनों अच्छी प्लेयर है, ये अंडर नाइनटीन की सेकंड हाईएस्ट विकेट टेकर थी, इंडिया से टॉप। वैसे मैगी क्लार्क एक ऑस्ट्रेलिया की प्लेयर के बाद आई थी, टोटल वर्ल्ड कप में सेकंड हाईएस्ट, ठीक है। नीलम बिष्ट लेग स्पिनर है जो कि पंजाब से खेलती है, लेकिन यहाँ पे ज्यादा मौका मिल नहीं रहा, ऑलराउंडर है वैसे। बॉलिंग में दोस्तों सोफी एक्लेस्टोन को मिस कर नहीं सकते, साइका इश्के को मिस कर नहीं सकते, अपनी अपनी टीम की लेफ्ट आर्म स्पिनर्स। साइका इश्के ने बहुत अच्छी बॉलिंग करी है और इस टूर्नामेंट की टॉप विकेट टेकर है। सोफी एक्लेस्टोन ने लास्ट मैच में चार विकेट निकाली और इवन बल्ले से काम कर सकती हैं, दोनों को लेना इंपॉर्टेंट है। इजी वोंग एक विकल्प है, फास्ट बॉलिंग विकल्प, ओवर करेंगी तो अच्छी खासे आपको दे सकती है पॉइंट और करने चाहिए ओवर। पूजा वस्त्राकर वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, इनका सिलेक्शन कम है क्योंकि इनके ओवर कम हो रहे हैं और बल्लेबाजी आ नहीं रही। वैसे ये फोर डाउन की बल्लेबाज है, पावर हिटर है, कहीं ना कहीं बहुत ही बढ़िया फील्डर भी हैं, एथलीट फिनोमिनल है, इसीलिए इनको बोला जाता है कि इंडिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। सो मैं यहाँ पे मानूंगा कि मुंबई इंडियंस इनको शायद ओवर कम दे रही है, इस वजह से सिलेक्शन कम है, बट नॉर्मली इनका सिलेक्शन कभी इतना कम नहीं होता। सो पूजा को आप डेफिनेटली अपने विकल्प में रख सकते हो। शबनम इस्माइल खेलने के कम चांस है। गायकवाड़, जहां हमारे पास इतने ऑप्शंस है, गायकवाड़ को लेना मुश्किल हो रहा है, मतलब बॉलर खराब नहीं है, इंडिया की प्लेयर है। अंजलि सरवनी है, left arm fast. Lauren Bell अभी खेल नहीं रही, अच्छी पेस बॉलर है, वर्ल्ड की बेस्ट स्विंग बॉलर भी कह सकते हो इन टर्म्स ऑफ स्विंग। इन्होंने मेरिजाना कैप से ज्यादा स्विंग पाया है, नंबर्स में बात करूं डिग्री ऑफ स्विंग में। हैदर ग्राम है एक और स्विंग बॉलर, वैसे तो ये बल्लेबाजी भी बहुत शानदार करती है। जिंती मनी कलीटा, देन यस यशश्री और या सोनम यादव, ठीक है। अब ना तो सोना बंदा याश्री ना सोनम यादव खेल रही है, मतलब नहीं बात करने का। जिंती मनी कलीटा खेल रही है बट ओवर बहुत कम कर रही है। सो मतलब जो बन रहा है, या तो आप यहाँ पे इजी वोंग को लेके जाओगे या पूजा वस्त्राकर या देविका वैद्या या हरमनप्रीत कौर, ये चार विकल्प बन रहे हैं। मैं एक्चुअली दोस्तों अगर तो मुंबई की बॉलिंग हुई तो इजी वोंग को ही लेने वाला हूं, अदरवाइज हो सकता है कि मैं यास्तिका को छोड़ दूं, फिर उस केस में हरमन मेरे पास आ जाएंगी अगर मुंबई की पहले बल्लेबाजी है, मतलब वोंग तो मैं लेके चलने ही वाला हूँ, यही सोच रहा हूँ, ठीक है। सो यास्तिका और हरमन में एक चॉइस रहेगा। यास्तिका क्योंकि विकेट कीपिंग है, ओपनिंग है, थोड़ी सेफ मुझे ज्यादा लग रही है, वरना हरमन हम सबको पता है अगर हरमन आ गई फॉर्म में तो वो भैया किसी को छोड़ती नहीं है, अकेले ही सारा काम कर देंगी, ठीक है। अब ये दोस्तों मैं आपको अपना सीवीसी दिखाने के लिए आ गया हूं। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के जो बेस्ट विकल्प है उसमें ऑलराउंडर्स पे जाओगे तो बेहतर है।
Hayley Matthews, Nat Sciver, Deepti Sharma, Amelia Kerr, ये मुझे बेस्ट ऑप्शंस लगी। लास्ट मैच में एक्चुअली यहाँ तहिला ने ओवर नहीं किया, वरना वो प्लेयर कम नहीं है। मैंने अपनी कैप्टनसी हेले मैथ्यूज को दिया है। इनका बिग टाइम स्ट्रगल आया है सोफिया एक्लेस्टोन के आगे, ये मैं समझता हूँ शायद उतना रन ना करें, बट सामने लेफ्ट हैंडर्स हैं, अगर इन्होंने 25-30 रन कर दिए काम हो गया, एक दो विकेट ले ली काम हो गया, ठीक है। नेट सीवर एक विकल्प है वीसी की, दूसरी विकल्प है एमिलिया कर। अगर मुंबई की पहले बल्लेबाजी है मैं वीसी एमिलिया कर को करूंगा, अगर बाद में है तो हो सकता है सिवर को करके जाऊं। दीप्ति बिल्कुल कम मत समझना, उनको भी कर सकते हो। एमिलिया कर को मैंने अपना वाइस कैप्टन बनाया इस मैच के लिए। आपके पास जो विकल्प है मैंने आपसे डिस्कस कर लिए। मैं इधर आ गया, जिसको स्क्रीनशॉट लेना है वो ले सकता है। स्क्रीनशॉट ले लिया है आपने, लेकिन आपको ये बात पता होनी चाहिए दोस्तों कि दिल से अपनी टीम करनी है, सारा एनालिसिस को यूज करके बेस्ट से बेस्ट करना है, तभी तो मजा आएगा। अपना स्किल भी यूज करोगे तो आपको भी बहुत मजा आएगा। और आपने हमें यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया तो फिर मुझे अच्छा नहीं लगेगा। सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लो, ऑल नोटिफिकेशन कर दो ऑन, ताकि आप और मैं दोनों रहे वीडियो में ऑन। अगली वीडियो में मिलेंगे।